सब्सक्राइब कर रहे हैं अब मोशन चेप्टर में हमने अपने पार्ट फर्स्ट और सेकंड वीडियो में किया स्पीड और वेल उस्थीक है उन्हीं के बेसिंज पर हमने बताया क्या वह स्केलर क्वांटिटी या फिर चेज बताया कि मेटर पार सेकंड में भी हो सकती है और मेंड घ्लोभ टाँटंस कर सिप्सक्राइब कर दो किलोमीटर पर आवर इस नहीं में मिटर पर हमी आल पर सेकंड में धर you have to multiply kilometer per hour इसको multiply करना पड़ेगा किससे 5 by 18 से for example कैसे बही जैसे मैंने बोल दिया कि कोई train है वो 72 km per hour की speed से जारी है तो 72 km per hour 72 km per hour की speed से जारी है और अगर time दे दिया मैंने 10 second में तो आप क्या करोगे time 2 second में है तो आपने क्या किया इसकी speed को change किया कैसे multiply by 5 by 18 18 से multiply क्या 18 for the 72 होता है 5 for the 20 जो कि आंशवरा आया किसमे meter per second में अब उस train की speed meter per second में 20 meter per second है ठीक है अब हुआ कैसे ही मैंने बता दिया आपको formula 5 by 18 अब आया कैसे मेरे को क्या किया है मैंने सिंपल कम है क्या kilometer per hour को meter per second दी kilometer एक kilometer में कितने meter भाई एक kilometer में होते है 1000 meter होते हैं सबको पका है एक गंटे में कितने second 300 second अब ये kilometer में ने किसमें change कर दिया meter per second में cancel out करके देखता हूँ 20 से 20 अब मैं यहां से किया 2 से 28000 25000 तो कितना आया 5 by 18 तो 5 by 18 ही किया इसलिए आपके पास आया 5 by 18 अब आपके पास reciprocal भी दे सकते है क्या क्या आपको change करना है meter per second से kilometer per hour भी अगर आपको आप इसमें change करना है अब reverse कर दिया पहले यहां से यहां जाना था अब यहां से वापिस आना है यह भी reverse हो जाएगा तो अब आप क्या करोंगे मंटी प्राइबाई 18 by 5 for example कि मैं बोलू कि कोई train है वो आपके पास 30 km per hour की speed से जा रहे है कितने km per hour से 30, sorry 30 meter per second की speed से तो 30 meter, 30 meter per second तो आपके पास kilometer per hour में क्या change बनेगा 5,6,000, 18,6,000 108 km per hour अब meter per second को change कर दिया मैंने 108 km per hour की speed स्पीड होगे अब इसकी यह कैसे हुआ, तो आपके आप देखो आपने क्या करना है, meter per second को किस में change करना है, किलो में 1 meter में कितना km 1 km में तो 1000 meter 1 meter में कितना cm एक बटे 1000 एक बटे में 1000 और एक सेकुड में कितना गंटे 1 गंटे में तो 300 seconds और एक सेकंड में कितने गंटे, एक बटे, चातिसो, एक बटे, छातिसो, अब यह यहां मंटिपला, यह कैसे पता चला, यहां मैं पता चला, एक मैथ का रेश्यो होता है, आपने पढ़ा भी होगा, यह अगर इस डाइप की अगर इक्वेशन होती है, देन C को यहां पे, और फोर्थ रंप उपर, वीज, A, D, अपोन में, B, C, मैं यही कर रहा हुआ, यह यह यहां पे आया, यह उपर गया, तो आपके पास क्या बना, अब आपके पास बना, चातिस सो, बटे में, हजार, अब जब इसको सोला उट करता हूँ, तो आपके पास क्या बनेगा, 18 by 5, इस acceleration, जिसको हिंदे में बोलता हूँ, ताउरन, क्या बोलता हूँ, ताउरन, अब acceleration क्या बताया, acceleration बताया, कि आपके पास जो displacement आपने travel की थी, अब displacement से क्या drive किया था, velocity, अब वो velocity, जो change इंदा velocity, मैं दूसरे ट्रम में बात करूँ, कि acceleration क्या होता है, acceleration होता है, rate of change of velocity, कि जो velocity में change हुआ है, rate का मतलब मैं बोलू, तो rate का मतलब ही time होता है, बई, rate का मतलब ही क्या होता है, time, अब मैं दूसरे ग्रम में यहापे लिखू, कि acceleration is equal to, change इंदा velocity, अब यहाँ पे एक बार बात आते हैं, कि velocity, velocity डो टाइप की बताई गई, एक होती है, initial velocity, initial का मतलब क्या है, कि जहां से आप start कर रहे है, ठीक है, तो वो होती है, initial velocity, जिसको you से लिखता हो, clear है, you from umbrella, अब एक होती है, final velocity, कि जहां पे आप अपना destination खतम कर चुके ह है, कि माल लो, यह होगी, आपके पास इसको drive गया रहता है, V से, V for when, अब initial velocity, मैं कहूं, कि भाई, मैं माल लो मिने starting से लेता हूं, कि मैं 10 km per hour की speed से चला, और 20 km per hour की speed पर जाने के बाद रूख गया, तो 10 और 20, जो 10 तो क्या हुआ, initial, you, final कितना था, 20 पे coach गया, V, वो 20 पास क्या है, final velocity, अब change in the velocity, अब मैं कहूं कि इन दोलों के बीच में, 20 minus change कैसे करोगे, मैं बोलूं कि आपके पास, 20 और 10 के बीच का difference कितना है, तो कितना बता होगे, 10 बता होगे, कैसे बताया, गटाने के बाद, तो change in the velocity, मैं यहाँ पे लिखूं, कि अगर change in velocity, कि velocity में कित सब्सक्राइब, तो क्या होगा, कि change in the velocity क्या हुआ, कि final minus में, initial, final minus, initial, तो यहीं पे acceleration क्या हुआ, rate of change of velocity, change of velocity क्या है, V minus में, U, to the rate का मतलब क्या हुआ, time, कि change in the velocity, अब इस change in velocity को लिख सकता हूँ, इस डेल का मतलब होता है, small amount, small amount, कि जो भी आपके पास बचेंगी, वेलोस्टी, वो small amount में, डेल V upon में, T, यह आपके पास acceleration बचा, डेल V upon में, T, अब velocity, ठीक है, अब SI unit की बात करता हूँ, SI unit, यहाँने part, first और second वीडियो में आप को district किया है, अब SI unit की बात को, velocity के SI unit की आई थी, velocity की आई थी, meter per second upon में, time की क्या होती है, time की होती है, second, यह दूसरी ट्रम में बात को, velocity की दूसरी भी पता आई थी, kilometer per hour upon में, time किसमें लूँआ, गंटे में, तो अब यहाँ से अगर में, इसको आगे solar out करता हूँ, तो upon में second, ठीक है, into में second, यह दिवाना, इस डिवाइडी का मतलब क्या था, second ही था, यहाँ से मैं बात करूँ, kilometer upon में hour, into में hour, ठीक है, जब इसको solar out किया, तो second into second, अब यह आपके पास binary atom बती है, इसकी भी power one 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 है, तो multiply में जब हम इसको करते हैं, तो power add हो जाती है, power add होगे, तो कितना मन जाएगा, square, तो meter upon में multiply में जब यह अगर होता है, अगर base same होता है, और अगर power आपके पास कुछ है, तो multiply में होता है, तो आपके पास power जूल जाती है, अगर यही चीज़ डिवाइड में होता, यहाँ पे cross की time, that is meter per second square, यह दूसरी ट्रम में बात करूं, kilometer per hour square, इसको दूसरी ट्रम में यह भी लिख सकते है, kilometer per hour square, तो यह आपके पास SI unit i, इसकी acceleration, ठीक है बई, अब quantity की बात करता हूँ, quantity की बात, हमने earlier part में हमने किया था, यह quantity कौन सी है, अब velocity, सिनी ट्रम प्याँ वेलोस्टी, ब जब यह vector quantity है, तो X-reliacen B कैसी होई, तो X-reliacen is also, कि क्या है, X-reliacen B एक vector quantity है, X-reliacen B कैसी quantity है बैई, एक vector quantity है, ठीक है बैई